आपके पास Vivo X100 प्रो है कोई भी फोन है तो यहां पर आप अलार्म की सेटिंग कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आप स्क्रॉल करेंगे और यहां पर आपको क्लॉक देखने को मिलेगा इस पर आप चले जाएंगे इसके बाद यहां पर अलार्म पर क्लिक करना है आपको यहां पर अल्रेडी दो अलार्म देखने को मिलता है सिस्टम के तरफ से एक साड़े आठ बजे का मंडे टू फ्राइडे और नौ बजे का सेटरडे संडे का नया आलार्म सेट करने के लिए आप यहां पर क्लिक कर लेंगे और यहां पर न सबसे बहुत टाइम सेलेक्ट करेंगे तो आप चाहो तो यह वाले क्लॉक यूज कर सकते हैं टाइम और से सेलेक्ट कर लेंगे एम का चाहिए तो एम पीएम का चाहिए तो पीएम तो जो ब्लू कलर का रहेगा वह सेलेक्ट रहेगा इसके बाद यहां पर रिपीट क्लिक कर लेंगे रिपीट पर जाने के बाद यहां पर आप सेलेक्ट कर लेंगे किस दिन चाहिए किस दिन नहीं च करचेगा तो मैं हर दिन का कर देती हूं ओक की कर दूंगी इसके बाद यहां पर अलाम का ringtone आ जाता है अलाम का ringtone यहां से चेंज कर देंगे और प्लस पर जाके ना आपको downloaded वाले में से option मिल जाएगा कुछ download कर रहा है तो वह आप सेथ कर सकते हैं तो यहीं से जाके आप इस पर डाउनलोड वाले option पर कोई एक सब्सक्राइब हो जाएगा ठीक है vibration चाहिए तो on रखेंगे और यहाँ पर लेबल आ जाता है लेबल एक तरह का reminder होता है अगर यहाँ पर आप morning walk करते हैं या फिर school जाते हैं कुछ भी तो यहाँ पर रिमाइंडर एक सेट कर लेंगे स्क्रीन पर लिखा हो आ जाएगा और रिमाइंडर लेटर यहाँ पर यह स्नूजिंग है कि हर दस मिनट में यह बज़ना चाहिए या फिर हर पांच मिनट में तो दस मिनट ही रहने देंगे इसको और इसके बाद यहाँ चेक मार्क पर क्लिक कर देंगे अलारम आपका सेट हो चुका है यहां से आप बंद कर लेंगे अन कर देंगे अब त्री डाट पर जाएंगे सेटिंग पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जागा अलाम की इतनी सेटिंग्स और मिल जाएंगे आपको जिसमें से आप सैलेंस आफ्टर मदलब तस मिनट बाद यह सैलेंट होना चाहिए अलारम या पांच मिनट तक बजना चाहिए वह आप लिक सेलेक्ट कर देंगे इसके बद अलाम का वॉल्यूम कितना रखना है यह सेलेक कर देंगे ग्रेजुली इंक्रीज को आप 5 सेकिंड कर देंगे ताकि अचनक से न बजे और वॉल्यूम बटन से आप यहां पर आफ को सेलेक्ट कर देंगे वॉल्यूम बटन से दबाने से पाव कट जाता है अलारम पावर आफ अलारम रिंगिंग यह वाला ओप्शन जरू क्लिक कर देंगे मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार